हेलो स्टूडेंट्स, ये नरेशन का पार्ट फाइव का वीडियो है और इससे पहले हम लोग नरेशंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करने का और कुछ रूल्स देख रहे थे और आज भी हम लोग रूल नंबर सेवन को देखेंगे। तो रूल नंबर सेवन है हम लोग का चेंजेस ऑफ एक्सक्लेमेटरी Sentence, ठीक है। This is the rule number seven. और यहाँ पे हम लोग क्या सीखेंगे, एक्सक्लेमेटरी Sentence, यानी कि वो Sentence जिससे हम लोगों को किसी तरह का एक्सप्रेशन का पता चलता है, उन सभी Sentence को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कैसे चेंज करें। ओके, सबसे पहला रूल हम लोग का क्या है कि रिपोर्टिंग वर्ब में अगर मान लीजिए कि pray, wish, exclaim with joy, sorrow. Exclaim with joy means कि आ, कोई ऐसा Sentence जिसको पढ़ के समझ में आ रहा है कि खुशी हो रहा है। सॉरो मीन्स जिसको सम, पढ़ के समझ में आ रहा है कि नहीं नहीं दुखी हो गया। ओके, सरप्राइज, सरप्राइज का मीनिंग तो पता ही होगा। एंगर हो गया यहाँ पे। और एक है contempt, and the last one is apologize. Apologize means होता है कि माफ़ी मांगना या माफ़ी करना। तो इन सभी का आ, मतलब इस टाइप का अगर एक्सप्रेशन पता चले उस Sentence से तो उसमें रिपोर्टेड स्पीच का अर्थ अनुसार हम लोग मीनिंग के अनुसार हम लोग चेंज कर देंगे। अगर एग्जाम्पल देखते हैं, पहला नंबर एग्जाम्पल है जो कि he said, this is the example, alas I have lost my father. Sentence को पहले पढ़ना है, उसके बाद समझना है कि इसमें बोल क्या रहा है। He said alas I have lost my father. उसने कहा कि अलास यानी कि बहुत दुखी का एक्सप्रेशन है ये, alas I have lost my father, मैंने अपने पिताजी को खो दिया, ठीक है। तो इसमें तो समझ में ही आ रहा है कि एक्सक्लेम विद सॉरो होगा यहाँ पे, सॉरो यानी कि दुखी हम पहले बता दिए हैं। तो इसका चेंज कैसे कर लेंगे हम लोग, ही एक्सक्लेम्ड इन सॉरो, उसने सॉरो के साथ एक्सप्लेन किया कि that he had lost his father, ये इसका हो गया change. Okay, direct to indirect में यहाँ पे दैट कैसे लगा, यहाँ पे कॉमा हटा करके दैट हम लोग यूज कर दिए हैं। ओके, ये था रूल नंबर टू कि इन्वर्टेड कॉमा को हटाइए, इन्वर्टेड कॉमा को हटाइए एंड पुट द that, ये वर्ड हम लोग को पुट करना है। रूल नंबर थ्री में हम लोग का क्या है कि आ, भले ही इन्वर्टेड कॉमा के अंदर व्हाट और हाउ जैसा वर्ड हो, लेकिन इसको हम लोग को क्या करना है, रिमूव कर देना है, हटा देना है। Sentence में बिल्कुल लेकर ले आना है, बल्कि Sentence में जो मेन मुद्दा है I have lost my father, उसको लेके आना है। हम लोग इसमें अलास जो है वो सिर्फ पता लगाने के लिए है कि हाँ ये Sentence में दुख, दुखी का एक्सप्रेशन हो रहा है कि खुश, जॉय का एक्सप्रेशन हो रहा है। तो अलास जो है सौरो बता रहा है, तो इसलिए हम लोग दैट अलास को हटा दिया और पूरा Sentence का चेंज कर दिया। एग्जाम्पल टू देख लेते हैं। द बॉयज सेड, क्या कहा, hurray, okay, we have won the match. ये एक Sentence है। बहुत ज़्यादा खुश है बॉयज़, वो लोग क्या बोला है कि हम लोग जीत गए हैं, तो यानी कि हुर्रे वर्ड से पता चल रहा है कि हाँ ये जो है एक एक्सक्लेम्ड विद जॉय, यानी कि जॉय का एक्सप्रेशन बता रहा है। तो इसमें कैसे चेंज हो जाएगा इसका, the boy exclaimed with joy that they have won the match, won the match. Okay, ये इसका चेंज हो गया फ्रॉम Direct to indirect. उसी तरह अगर किसी Sentence से प्रे का पता चलता हो कि हाँ प्रे हो रहा है तो वहाँ पे प्रे हम लोग कर देते हैं, द बॉय प्रेड दैट। उसी तरह exclaim with joy, surprise, anger and complete. चलते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री की ओर। एग्जाम्पल नंबर थ्री क्या है, I said ah she is dead. ये हम लोग का एक Sentence है, ठीक है। इसको क्या करना है, चेंज करना है। आई एक्सक्लेम्ड विथ सॉरो, यहाँ पे भी शी इज डेड और ये अह वर्ड जो लगा दिया है तो यहाँ पे भी पता चल रहा है कि वो बहुत ज़्यादा दुखी है आज, बिकॉज शी इज डेड। तो शी वाज डेड, इसका चेंज हो गया एकदम ईजीली। एग्जाम्पल फोर है हम लोग का, I said what, what a fine place it is. ये हम लोग का Sentence है, ठीक है। इसको क्या करना है, इनडायरेक्ट में चेंज करना है। तो यहाँ पे व्हाट या हाउ ऐसा कुछ भी वर्ड आए तो हम लोग क्या बोले हैं कि इनडायरेक्ट में करते समय उसको रिप्लेस कर देंगे या हटा देंगे। तो इसको भी हटाना है। I exclaimed with joy that it was a very fine place. ये हो गया इसका चेंज। यहाँ पे व्हाट था बट Sentence हम लोग व्हाट का यूज नहीं करेंगे। ओके, एग्जाम्पल नंबर फाइव क्या है, she said how dark the night is. ये हम लोग का हो गया Sentence. इसको क्या करना है, चेंज करना है। One point should be noted कि जब भी हम लोग इंट्रोगेटिव Sentence को चेंज कर रहे थे तो क्वेश्चन मार्क से इनडायरेक्ट करते समय फुल स्टॉप दे देते हैं। तो उसी तरह एक्सक्लेमेटरी Sentence में जो एक्सक्लेमेशन मार्क है उसको हटाकर इनडायरेक्ट हम लोग फुल स्टॉप का साइन जो है यूज़ किया, पंक्चुएशन मार्क जो है यूज़ करेंगे। तो सी एक्सक्लेम्ड विथ सरप्राइज, यहाँ पे सरप्राइज का पता चल रहा है। How dark the night is, ये नाइट कितना डार्क है, तो आज सडनली हम लोगों को पता चला तो सरप्राइज हो गए हैं। That the night was very dark, ठीक है, ये हम लोग हो गया Sentence. लास्ट में क्या करें, फुल स्टॉप, एक्सक्लेमेशन मार्क वापस से नहीं दोहराना बल्कि फुल स्टॉप करना है। अच्छा, इनडायरेक्ट में एक्सक्लेमेटरी Sentence का जो स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा सा अगर देख लेते हैं तो हम लोग का आइडिया क्लियर हो जाता है जब भी हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करता हूँ उस समय। तो एक्सक्लेमेटरी Sentence हो गया, ओके। इसका वर्ड ऑर्डर क्या है, सबसे पहले Sentence, plus exclaim with joy और सॉरो एक्सेट्रा। एक्सेट्रा में आ सकता है सरप्राइज, एंग्री या फिर और बहुत सारे जितने मैंने स्टार्टिंग में बताए थे, plus that plus noun clause. Okay, ये हो गया इसका एग्जाम्पल। अगर देखें तो she exclaimed with joy that she had won a prize. ठीक है, प्राइज जीत लिया है उसने, तो ये तो बहुत खुशी की बात है, जॉय की बात है, तो इसलिए यहाँ पे एक्सक्लेम विद जॉय। ठीक है, Sentence के अनुसार मतलब हम लोग जॉय, सॉरो जो भी लगना है वो यूज़ करते हैं। शी एक्सक्लेम्ड विद रिक्वेस्ट, उसने रिक्वेस्ट के साथ एक्सक्लेम किया दैट ही वाज पुअर। अब कोई पुअर अगर रहेगा तो वो तो खुश हो नहीं हो जाएगा या फिर दुख भी नहीं होना है, क्योंकि दिस इज देयर कंडीशन, तो इसलिए यहाँ पे रिक्वेस्ट का यूज़ हुआ कि वो गरीब है। अब है आई एक्सक्लेम्ड विद सॉरो, मैंने सॉरो के साथ कहा दैट शी वाज डेड। ठीक है, ये हम लोग का Sentence हो गया। ये सब जो है हम लोग का ये, ये जो ऊपर वाला जो वर्ड ऑर्डर है इसको फॉलो कर रहा है और फॉलो करके यहाँ पे हम लोग एक Sentence को कंस्ट्रक्ट कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को नरेशन का ये सेवेंथ रूल जो है इसका कंटेंट पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. साथ ही साथ मैंने, अ, डिस्क्रिप्शन में इससे पहले वाले जितने सारे नरेशन से रिलेटेड videos हैं उसको दे दिया है, आप लोग जाके देख लीजिए ताकि आइडिया क्लियर हो और उसके बाद ये भी चीज़ समझ में आ जाए।